Hello friend, welcome to my channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मित्रा ऐप्स में पासवर्ड फॉरगेट कैसे करें। तो दोस्तों, आपको मित्रा ऐप्स ओपन करना है। जब आप मित्रा ऐप्स ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आपको लाफू नंबर ऐड करना है, ठीक है। लापू नंबर यानी मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो आप इस पासवर्ड को फॉरगेट करके नया पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है, ठीक है। जब आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना लाफू नंबर यानी मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। तो जैसे कि मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कि हम यहाँ पे लाफू नंबर ऐड कर दिए हैं। उसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको एंटर ओटीपी, आपको यहाँ पे ओटीपी ऐड करना है। उसके बाद जो आप पासवर्ड रखना चाहते हैं वो आपको न्यू पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करना है। उसके बाद आपको कंफर्म पासवर्ड क्रिएट करना है, ठीक है। अगर आप मान लीजिए आपके नंबर पे ओटीपी नहीं गया तो रीजनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके नंबर पे ओटीपी आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एंटर ओटीपी करना है। तो मैं अपना ओटीपी यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। ये ओटीपी रहेगा आपको छः अंक का, यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हम ओटीपी ऐड कर दिए हैं और हम न्यू पासवर्ड भी बना लिए हैं, ठीक है। जो भी आपको पासवर्ड बनाना है ऐड करना है। आपको याद रखना है कि आप पासवर्ड में अपना नाम या ए बी सी डी का कोई अक्षर लिख सकते हैं और ए जी ग्रेट बीच में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद वन टू थ्री या कुछ भी आपको यहाँ पे ऐड करना है। इस तरह से आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। अगर आप ऐसे पासवर्ड क्रिएट करते हैं तो आपको आपको पासवर्ड बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका जो पासवर्ड है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद आपको क्रिएट पे क्लिक करना है, ठीक है। जब आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ओटीपी एक्सपायर हो चुका है, ठीक है। तो आपको फिर से रीजनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद फिर आपको ओटीपी यहाँ पे ऐड करना है। उसके बाद फिर आपको न्यू पासवर्ड ऐड करना है और आपको यहाँ पे फिर कंफर्म पासवर्ड यहाँ पे ऐड करना है। तो हम रीजनरेट ओटीपी पे क्लिक कर दिए हैं तो हमारे नंबर पे फिर से ओटीपी गया हो। फिर से हम न्यू पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर दिए हैं। उसके बाद आपको क्रिएट पे क्लिक करना। जब आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि your password is change successful. यहाँ देख सकते हैं कि मेरा पासवर्ड है वो चेंज हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे सक्सेसफुल लिखा चुका है।
तो दोस्तों इस तरह से आप अपना एयरटेल पेमेंट बैंक यानी मित्रा ऐप्स में आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगे आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।